मुंबई हमले के दोशी कसाप को दिलाई थी फासी अब बीजेपी की टिकट से लड़ेंगे लोगसभा चुनाओ मुंबई नौर्ट सेंटरल से चुनाओ लड़ेंगे 26-11 के वकील उज्जवल निकम कई सालों तक आपने मुझे हमेशा मुल्जिमों के खिलाब लड़ते हुआ कोर्ट में देखा हैं लेकिन एक ऐसी जिम्मेदारी आच बाजवपा ने मेरुपे कंदे पर डाली है जिसके लिए मैं हमारे देश के प्रधान मंत्री मोदी जी भाजवपा के राष्टि अद्यक्ष नडड़ा जी महाराष्ट के भाजवपा के अद्यक्ष जी बावनकुले जी हमारे महाराष्ट के फॉर्मर सीएम और प्रेजेंट डेपुटी चिफ मिश्टर देवेंद्र जी मुंबई भाजवपा के अद्यक्ष आशिज जी इनका बहुत शुक्र गुजार्थ मुझे ये पता है कि राजनीती ये मेरे लिए नहीं है लेकिन आपके माध्यम से सभी को बताना चाहता हूँ कि मेरी कोशिश हमेशा ये रहेगी कि हमारा देश का संभीदान देश का कानून और देश की सुरक्षिता ये मेरे प्रियोर्टीज रहेंगे और ये प्रियोर्टीज के लिए मैं ये जरूर करूँगा कि जो हमारे समसद में इसके लिए क्या सवाल उठाए सकते हैं क्योंकि मैंने इस बंबई में कई इसे संगीन मामले चलाएं जिससे राष्ट हीत का एक्तार जुड़ाई की मैंने इसे कई बाते देखी भी है और अन्भू भी किया है कि उससे मैं कहता हूँ कि कानून ये स्रेष्ठ होना चाहिए बलवान होना चाहिए लेकिन आम आदमी पर कोही अंजाम नहीं आए इसकी लिए कानून क्योंकि हमारा भारत का कानून का एक बहुत बड़ा एहम प्रिंसिपल है सोग उनेगार छुड़ गए तो चल सकता है लेकिन एक निदोस्त को सजा नहीं होनी चाहिए आज तक मैं हमेशा मुल्जीमों को खिलाप लड़ता रहाँ चाहे ओ डेकॉइट हो चाहे ओ गैंग रेप हो चाहे लड़की पर रेप हो चाहे राष्ट की सुरचा टेरर रेक्ट हो सोशल और्गनाइज क्राइम हो और हमेशा मैंने यह जानने की कोशिश की है कि देश की छभी आज जो हमारे प्रधान मंत्री मोधी जी नहीं एक उची तरह से बढ़ाई है जिसके आदार पर आज पुरे विश्व में इंडिया का नाम सभी बहुत रिष्पे का आदर से लिया जाता है और इसको पूरा क्रेडिट मैं हमारे प्रधान मंत्री जी मोधी जी और उनके पूरे सहकारी को देता हूं लेकिन जिस जहां से मैं भी मुझे चुनाव लड़ने के लिए कहा गया है यह मुंबई के एक बड़ी एहम कॉंस्टिजिउनसी है मैं मानता हूँ इस कॉंस्टिजिउनसी को पहले भी मनोर जी कैलासवसी मनोर जी जोशी ने रिप्रेजेंट किया है रामदा जी अठोले ने किया है और तरून युवाम पुनम जी ने भी किया है इन शक्सों ने सिर्फ भाजपा और शिवसेना का नहीं लेकिन हमेशा देश के हीट के बारे में पार्लेमेंट में सवाल खड़ेगी है और आम आदमी को किस तरह से शांती मिल सकती इसके बारे में भी उन्होंने सोचा है मैं आपके माध्यम से यही सबको आश्वासित करता हूँ कि मेरी यही कोशिश रहेगी और इस कोशिश के माध्यम से मैं हमारे देश में जो भी नए कानून आएगे जिस कानून से देश की सुरक्सिता और आम आदमी का चलन कैसे सुधारा जा सकता है हमारा देश का यह वैशिष्ट है कि हमारे देश में अलग अलग जाद धर्मों के लोग एक होमोजिनीस लिए रहते हैं और इसी इंडिया में डेमोक्रसी आज पूरे विश्व में हमारे देश की डेमोक्रसी एक अच्छी तरस है जिसकी खलान पूरे पाश्यमात तो देशों ने की हैं बस इतना ही आज कहूंगा आगे चलके आपको भी बिंती रहेंगी मेरी कि आप भी मेरे अच्छे खामों के लिए जिसे मुझे मेरा होसला बुलंद रहेंगा ये किजिए कोई ऐसे पॉलिटिक्स में नया होने के कारण कोई ऐसे आड़े तेड़े सवाल मत पुछो क्योंकि हमेशा गुनेगारों के खिलाप लड़ता हूँ वैसी मेरी जवाब जबान बहुत करवी है आपको पता चली जाएगा पुनम जी और मैं हमारे संबंद बहुत पारंपारिक है प्रमोजी माहजन जी प्रमोजी के हत्या होने के बाद 10-15 साल हो गए पुनम जी पंकजा मुंडे मेरे मुझे हमेशा मिलते थे कोट में व्यान देते समय बहुत अच्छा वक्त उनके साथ मैंने गुजरा है पुनम जी का होमवर्ग भी बहुत पका रहा है मैं जरूर पुनम जी से मिलूँगा और पुनम जी ने 10 साल इस Constitution का Representa किया है इसका मतलब साथ है कि पुनम जी को इस Constitution के बारे में पूरी जान करlly है मैं उनसे सलाम शुरू करूंगा और उनकी राय भी मैं जरूर लूँ